Hi viewers, welcome back to my channel. This is Juhi Amit Singh and आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक recipe वीडियो। जी हाँ, recipe वीडियो। और आज मैं शेयर करने जा रही हूँ भिंडी दो प्याजा की recipe. सो आपको वीडियो कैसी लगती है वो ज़रूर बताइएगा और recipe को घर पे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। सो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं एंड वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको recipe अच्छे से समझ में आएगी। एंड चलिए,
bhindi do pyaza बहुत ही अच्छी recipe है। ये बिल्कुल अलग recipe है, जैसा कि आप रेगुलर बनाते हैं भिंडी की सब्जी उससे बिल्कुल अलग है। आपको ये ज़रूर ट्राई करके देखनी चाहिए। यहाँ देखिए, ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी ये बहुत ही डिलीशियस लगता है। डिनर के लिए ये परफेक्ट recipe है। भिंडी दो प्याजा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार टमाटर, थोड़े लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाने के लिए यहाँ पे रख लिया है। एंड मसालों को मैंने जो अपना जो घर का रेगुलर मसाला होता है वही मसाला मैंने इसमें यूज़ किया है। एंड अदरक, लहसुन एंड टमाटर का मैंने यहाँ पे एक महीन पेस्ट तैयार कर लिया है। और यहाँ पे मैं दो पैन का यूज़ करूँगी। एक पैन में मैं यहाँ पे भिंडी फ्राई करने के लिए डाल रही हूँ। भिंडी को अलग से फ्राई करूँगी मैं। यहाँ पे मेरा भिंडी जो है वो थोड़ा गीला है, लेकिन अगर आप भिंडी को धो के और अच्छे से ड्राई कर ले तो जो वो स्टिकी होता है ना, स्टिकीनेस होता है भिंडी में, वो बिल्कुल नहीं रहेगा और बहुत ही अच्छे से फिर भिंडी कम तेल में ब्राउन होता है एंड उसका स्टिकीनेस नहीं रहता उसमें बिल्कुल भी। तो यहाँ आ, मसालों में तड़के के लिए यानी फ़ोरन के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अजवाइन, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। एंड जीरा का यूज़ कर रही हूँ मैं, और अजवाइन डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और इस अजवाइन से तो बिल्कुल अलग ही टेस्ट हो जाता है इस सब्ज़ी का, जैसा आप रेगुलर भाजी बनाते हैं उससे। यहाँ पे मैं दो बड़े महीन कटे हुए प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ। अजवाइन और जीरा जब अच्छे से क्रैकल हो जाएगा तो मैं इसमें प्याज डालूँगी। फिर प्याज को अच्छे से हमें ब्राउन करना है, गोल्डन ब्राउन होने तक हम हमें प्याज को भी भून लेना है। और भिंडी एक साइड जहाँ हमने दूसरे पैन में चढ़ाया है, भिंडी को भी हमें अच्छे से पका लेना है। ज़्यादा मसालों के साथ भिंडी ज़्यादा कुक नहीं होगा। नाइन्टी फाइव परसेंट भिंडी आपको अलग से ही ऐसे ही पका लेना है, ब्राउन कर लेना है भिंडी को। एंड फाइव परसेंट जो भिंडी रहेगा वो फिर मसालों के साथ कुक होगा ताकि फ्लेवर भिंडी के अंदर तक जाए। तो यहाँ अनियन जो है वो ब्राउन हो चुका है एंड अभी मैं जो हमारा टमाटर का पेस्ट मैंने रेडी करके रखा था वो मैं डाल दूँगी इसमें। टमाटर चूँकि अभी ये कच्चा है और पिसा हुआ है तो इसे पकाने में थोड़ा टाइम लगेगा। इसे हाई फ्लेम पे हमें तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर का पूरा मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो जाता है तब तक। यहाँ भिंडी भी हमारा धीरे धीरे लाल होने लग गया है। इसे कंटिन्यूअस चलाते हुए हर तरफ से हमें भिंडी को ब्राउन कर लेना है।
और टमाटर भी यहाँ पे ऑयल छोड़ने लग गया है। यहाँ पे हम लोग दूसरे मसाले जो हम लोग नॉर्मल वेजिटेबल में हम लोग यूज़ करते हैं उन मसालों का भी इस्तेमाल करेंगे। यहाँ एक तरफ जब हमारा भिंडी लाल हो गया है थोड़ा, तो इसमें हम लोग, चूँकि ये भिंडी दो प्याजा है तो इसमें दो प्याज तो ज़रूर जाएंगे। <laughs> सो ये जो दो प्याज है उनका मैंने लेयर्स निकाल के अलग कर लिया है। जैसा आप चिकन दो प्याजा या पनीर दो प्याजा बनाते वक्त जैसा करते हैं वैसा मैंने ये प्याज का लेयर निकाल के रख लिया है। एंड इसे भी मैं भिंडी के साथ ब्राउन करके अच्छे से भून लूँगी। यहाँ टमाटर का जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल अब ख़त्म हो चुका है। तो अभी इस पॉइंट पे हम लोग बाकी के मसाले, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर एंड थोड़ा सा आमचूर पाउडर मैंने लिया था। आमचूर पाउडर या फिर अगर आपके घर पे पानी पूरी मसाला है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं आमचूर पाउडर के बदले में, अगर नहीं है आपके पास आमचूर पाउडर तो। तो इन मसालों को भी हमें अच्छे से थोड़ी देर तक पहले भून लेना है विदाउट पानी। देख लिए देख लीजिए आप, विदाउट पानी भुनने के बाद जब मसाले कुछ ऐसे दिखने लग जाए तो फिर थोड़ा पानी डाल के हम लोग मसालों को और अच्छे से भून लेंगे, अच्छे से पका लेंगे ताकि उसका जो कच्चापन है वो बिल्कुल ना रह जाए। आ, तो वीडियो कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आप लोग। बहुत ही अच्छी recipe है, आपको घर पे ज़रूर ट्राई करके देखना चाहिए। भिंडी का बिल्कुल ही अलग recipe है ये। तो यहाँ पे जो पानी हमने डाला था उसे अच्छे से सुखा लिया है हमने, सारा पानी ख़त्म हो गया है। इसके बाद मैं मैं यहाँ पे सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। ऑफ कोर्स सॉल्ट स्वाद अनुसार, जो भी आपको टेस्ट पसंद हो जितना भी। तो यहाँ पे भिंडी और प्याज जो हमने रखा था वो भी ब्राउन हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे हम लोग अब, और भिंडी को जो है मसालों में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि मसाले के साथ भी अब भिंडी थोड़ा पाँच से दस मिनट तक कुक हो जाए एंड जो भी मसालों का फ्लेवर है वो भिंडी के अंदर तक जाए। यहाँ पे अच्छे से थोड़ा थोड़ा भिंडी डालते हुए हम इसे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम लोग भिंडी को, यस, अभी अब कभी भी आप जब भिंडी को पकाए तो ढक के ना पकाए, क्योंकि अगर आप भिंडी को ढक देंगे तो फिर वो उसका जो वो स्टिकीनेस रहता है वो बहुत ज़्यादा और ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि फिर ढकने पे पानी उसमें आ जाता है, इस वजह से। तो अभी जब मसालों के साथ भिंडी पकड़ा है तो हम ढक के इसे थोड़ी देर के लिए दस मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये जो भाजी है वो रेडी है, अभी बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अभी हम लोग इसे सर्व कर सकते हैं। ये क्योंकि इस सब्ज़ी में जो है वो ग्रेवी नहीं है तो इस सब्ज़ी को आप रोटी के साथ ही सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रहता है ये सब्ज़ी। देखने में आपको कलर से ही मालूम पड़ रहा होगा, भिंडी बिल्कुल परफेक्टली लाल हुआ है बाहर से और अंदर से बिल्कुल सही से पक भी चुका है। इससे ज़्यादा हमें भिंडी को कुक भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ओवर कुक करने से इसका जो न्यूट्रिशंस है वो ख़त्म हो जाएगा। सो, ये है हमारी आज की recipe.
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की भिंडी दो प्याजा की recipe. आपको recipe कैसी लगी वो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। एंड अगर अच्छी लगी then video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए वीडियो को जितना हो सके उतना। And yes, don't forget to subscribe the channel. Thank you for watching my channel.